आज जो महाकाली का रूप है, जैसे कि दीदी ने बोला देख करके डरना नहीं, मगर ये महाकाली का जो रूप है वो अपने ही ऊपर है कि हमको क्या करना है महाकाली के लिए। महाकाली के लिए कहा जाता है काल, काल अर्थात काला, और एक काल का अर्थ ये भी है समय। तो महाकाली को काल रात्रि भी कहते हैं, है ना। तो इसकी जो भक्ति मार्ग में कथा दिखाई जाती है, जो बताते हैं कि काली का रूप काली का कैसे बना। एक रक्त बीज नाम का राक्षस था, तो वो राक्षस को एक वरदान प्राप्त था कि उसको कोई भी मार नहीं सकता, और कोई भी मारेगा उसको तो जैसे ही उसकी रक्त की एक बूंद भी जमीन पर गिरेगी तो उससे नया रक्त बीज उत्पन्न हो जाएगा। तो ऐसे करके कोई उसको मार नहीं पा रहा था। तो देवी पार्वती जी ने दुर्गा का रूप धारण किया और रक्त बीज को मारने का प्रयास किया। तो जैसे जैसे देवी दुर्गा रक्त बीज को मारती थी तो जमीन पर जो उसकी खून की बूंद पड़ती थी उससे नया रक्त बीज उत्पन्न हो जाता था, और देखते देखते एक पूरी बड़ी सेना रक्त बीज की बन गई। तो ये सब देख करके दुर्गा को, माँ दुर्गा को क्रोध आया और उन्होंने फिर क्रोध में अपना काली का रूप धारण किया। और फिर उसके बाद उन्होंने काली का रूप धारण करने के बाद रक्त बीज को, एक एक रक्त बीज को मारते गए और जमीन पर रक्त की बूंद गिरने से पहले ही उसको पी लेते थे। तो इससे सारे रक्त बीज खत्म हुए। तो लास्ट में जो मेन ओरिजिनल रक्त बीज था उसको भी ऐसे मार करके खत्म किया। और फिर ऐसा करते करते उनका काली का रूप तो दिखाते हैं ना कि बहुत डरावना और बहुत क्रोध वाला होता है, तो ऐसे करते करते वो पूरे विध्वंस करने लगे सारी दुनिया का। तो उसी बीच में फिर शिवजी आए, जमीन पर लेट गए और माँ काली का जो पैर है वो शिवजी की छाती पर पड़ा और तभी वो रुकी और फिर उनकी जीभ बाहर निकली। दिखाते हैं ना, जीभ बाहर निकली। तो ऐसे करके काली का क्रोध शांत हुआ और उन्होंने माँ दुर्गा का रूप धारण किया। तो ये दिखाया जाता है, इसका भावार्थ ही ये है कि रक्त बीज जो है वो देह अभिमान का रूप है जो सभी के अंदर है, और एक एक बूंद जो जमीन पर गिरती है उससे नया वंश उसका बनता है। तो इसका अर्थ ही है कि हमारा जो देह अभिमान है, अगर देह अभिमान सामने आता है तो उससे धीरे धीरे पूरा वंश सामने आ जाता है, पूरा वंश विकारों का।
तो इस पूरे वंश को हमें खत्म करना है। मेन देह अभिमान को खत्म करेंगे तो पूरा वंश खत्म हो जाएगा। तो जैसे कि दिखाया कि उसका गला काट करके खून पी लिया, मतलब कि देह अभिमान को उसका हनन करके और स्वयं में जो काली का रूप धारण किया, शक्ति रूप, तो शक्ति रूप से हमें अपने इन विकारों को, कमजोरियों को खत्म करना है। और फिर दिखाया कि काली का इतना क्रोध था कि रुक नहीं रही थी वो, तो शिव जी ने जमीन पर लेट करके उनका क्रोध शांत किया। तो कभी-कभी दिखाते हैं कि ब्राह्मण आत्माओं को भी ज्ञान का बहुत अहंकार आ जाता है, नशा चढ़ जाता है। तो बाबा इतने निर्माण नीचे झुक करके बच्चों को बोलते हैं तो बच्चों के कपाट खुल जाते हैं, जो अभिमान है वो नष्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो काली के हाथ में दिखाते हैं नरमुंडी दिखाई है, इसका अर्थ है कि देह अभिमान का हनन करके उस पर विजय प्राप्त की। गले में दिखाया जाता है उनके नरमुंडों की माला, इसका अर्थ है कि मृत्यु पर विजय प्राप्त करी। काल अर्थात समय, जो काल है, महाकाल है, उस पर भी काली ने विजय प्राप्त करी। और उनके हाथ में तलवार दिखाई गई है जो कि ज्ञान का प्रतीक है। ज्ञान की तलवार से हमें अपने जो विकार है, देह अभिमान है, उनका वंशज है, उसको समाप्त करना है, है ना। और फिर इसका भावार्थ ही है काली का जो शक्ति रूप दिखाया गया है, सामना करने की शक्ति। तो आज पूरा दिन भर हमें इस शक्ति का प्रयोग करना है, सामना, क्योंकि दिन भर में बहुत सारी कमजोरियां, परेशानियां सामने आती हैं, मगर उनको हमें सामना करना है अपना शक्ति रूप बना करके। तो आज की जो शक्ति है सामना करने की, और आज का हमारा स्वमान भी यही है, मैं मास्टर महाकाल हूँ। तो काल पर विजय प्राप्त करने वाली मैं आत्मा मास्टर महाकाल। तो इस स्वरूप में रह के आज हमें पूरे विश्व को सकाश देनी है।